जय हिंद दोस्तों। तो फाइनली Army Ordance Corps के तरफ से यानी कि AOC के तरफ से जो तीन हज़ार अड़सठ पदों पर आपका भर्ती रिलीज किया गया है, इसके फिजिकल टेस्ट और इसके अलावा रिटन एग्जाम सिलेबस का ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है। और पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को बताए थे कि इसमें कौन से ट्रेड के अंतर्गत कितना पोस्ट है, और अभी आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन, जिसमें आपको फिजिकल की कंप्लीट डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा रिटन एग्जाम का सिलेबस भी आप सभी को इस नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं कि कौन से ट्रेड के अंतर्गत क्या-क्या आपका होने वाला है फिजिकल के अंतर्गत और इसके अलावा रिटन एग्जाम के अंतर्गत। तो जो यहाँ पे ट्रेड्समैन मेट का आपका भर्ती है, आप सभी को पता है कि इसमें सबसे ज़्यादा आपका पोस्ट रिलीज किया गया है और ये टेंथ लेवल का भर्ती है। सिंपली अगर आप सभी टेंथ पास है तो इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें आप सभी को बता दें जो आपका फिजिकल होने वाला है स्टेज वन के अंतर्गत, आप सभी को बता दें सबसे पहले जो इसमें आपका होगा पीटी कंडक्ट कराया जाएगा और उसके बाद स्टेज टू के अंतर्गत जो है आपका रिटन एग्जाम होने वाला है। और आप सभी को बता दें जो आपका स्टेज वन के अंतर्गत फिजिकल टेस्ट होगा ये क्वालिफाइंग नेचर है, यानी कि केवल इसे पास करना है, इसमें किसी भी तरह के नंबर आपको नहीं मिलेंगे। लेकिन रिटन एग्जाम जो है इसके आधार पर ही आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं ट्रेड्समैन मेट का। तो इसमें जो है 1.5 किलोमीटर का आपका रनिंग होने वाला है 6 मिनट में, यानी कि 6 मिनट आपको मैक्सिमम समय दिया जाएगा। अगर आप सभी इंडियन आर्मी या डिफेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप आसानी से इस रनिंग को जो है कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद carrying a weight 50 K G to a distance of 200 metre in 100 second. तो यहाँ पे ये बताया गया है कि 200 मीटर जो है आपको 50 केजी का वेट लेकर जाना है, जिसके लिए मैक्सिमम समय आपको 100 सेकेंड जो है दिया जाएगा। तो ये भी आपका होने वाला है फिजिकल के अंतर्गत। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे फॉर एक सर्विसमैन। तो जो एक सर्विसमैन का मतलब ये है कि पहले से जो, जो AOC के अंतर्गत यानी कि Army Ordance Corps के अंतर्गत जॉब कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पे फिजिकल का डिटेल्स दिया गया है। तो इसे जो है आप सभी को जानना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये एक सर्विसमैन के लिए है। इसके बाद फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो अगर आप एक फीमेल कैंडिडेट है तो आपके लिए 1.5 किलोमीटर का रनिंग होगा और फीमेल कैंडिडेट को जो है 8 मिनट 26 सेकेंड इसमें मैक्सिमम समय दिया जाएगा। और फीमेल कैंडिडेट के लिए भी 50 केजी का वेट 200 मीटर 3 मिनट 45 सेकेंड में लेकर जाना है। तो 3 मिनट 45 सेकेंड काफ़ी ज़्यादा समय आपको जो है यहाँ पे मिलने वाला है। तो ये फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है फिजिकल के अंतर्गत आपका होगा। और जो मेल कैंडिडेट है उनके लिए जो है ये आपका फिजिकल के अंतर्गत ट्रेड्समैन मेट पोस्ट के लिए होने वाला है। और जो एक सर्विसमैन है उनके लिए ये आपका रहेगा।
इसके बाद दोस्तों जो फायरमैन का आपका वैकेंसी है तो फायरमैन का भर्ती जो है टेंथ लेवल का भर्ती है और इसमें जो है 600 से ज़्यादा आपका पोस्ट जो है रिलीज किया गया है, तो ये भी काफ़ी अच्छा वैकेंसी है। और इसमें जो है आपका हाइट जो है विदाउट शूज का, यानी कि विदाउट शूज का आपका हाइट मिनिमम जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए और 2.5 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन एसटी अगर आप कैटेगरी से है यानी कि शेड्यूल ट्राइब से हैं तो आपको जो है 2.5 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। चेस्ट आपको जो है इक्यासी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आपका मिनिमम होना चाहिए और इसके बाद एक्सपेंडेड करके यानी कि फुलाकर आपको छियासी सेंटीमीटर करना होगा। और वेट की बात करें तो मिनिमम जो है 50 केजी आपका वेट जो है यहाँ पे मांगा गया है, तो 50 केजी से कम जो है आपका वेट इसमें नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देखेंगे जो आपका फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट है यानी कि जो आपका रनिंग का डिटेल्स है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप सभी देखेंगे 1.6 किलोमीटर रनिंग, तो ये एक सर्विसमैन के लिए यहाँ पे बताया गया है, तो ये आपको जानना इम्पोर्टेंट नहीं है। यहाँ पे देख लीजिए जो आप सभी के लिए होगा, इसमें तिरसठ पॉइंट फाइव के जी वेट जो है आपको लेकर जाना है पंचानवे सेकेंड में एक सौ तिरासी मीटर। तो तिरसठ पॉइंट फाइव के जी का वेट जो है एक सौ तिरासी मीटर जो है पंचानवे सेकेंड में आपको जो है लेकर जाना होगा, यानी कि पंचानवे सेकेंड आपको मैक्सिमम समय मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो आपका clearing 2.7 metre wide ditch landing on both feet, तो यहाँ पे दोनों पैर के माध्यम से जो है लॉन्ग जंप आपको 2.7 मीटर का करना है। इसके अलावा climbing 3 metre vertical rope using hand and feet, तो हाथ और पैर दोनों का यूज करके 3 मीटर तक जो चढ़ाई है वर्टिकल रोप में आपको करना होगा। तो ये सभी जो है फायरमैन पोस्ट के लिए होगा। और फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है 8 मिनट 26 सेकेंड आपको जो है रनिंग में समय मिलने वाला है 1.6 किलोमीटर का। तो मेल एंड फीमेल दोनों का है। और ये जो आप देख रहे हैं ये एक सर्विसमैन का डिटेल्स दिया गया है। इसके बाद दोस्तों जो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट है तो इसके लिए अगर आप सभी फॉर्म फिल करते हैं तो ये ट्वेल्थ लेवल का आपका भर्ती है, ट्वेल्थ पास है तो इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो इसमें अगर आप सभी इंग्लिश टाइपिंग करते हैं तो 35 वर्ड पर मिनट आपको टाइपिंग टेस्ट देना होगा और अगर आप हिंदी टाइपिंग करते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट आपको हिंदी टाइपिंग देना होगा। इनमें से कोई एक आप सभी कर सकते हैं। और इसमें जो है रनिंग आपका नहीं होगा और ना ही हाइट वेट मापा जाएगा, यानी कि ऊंचाई भी आपका नहीं मापा जाएगा। तो इसमें केवल जो है स्किल टेस्ट आपका होने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेकेंड स्टेज में, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि सेकेंड स्टेज के अंतर्गत जो है इसमें आपका यहाँ पर देखेंगे स्टेज टू के अंतर्गत आपका रिटन एग्जाम होगा। तो रिटन एग्जाम का चलिए यहाँ पे सिलेबस देख लेते हैं। तो जो भी वैकेंसी टेंथ लेवल का है उसका सिलेबस सबसे पहले यहाँ पे जानते हैं, टेंथ लेवल स्टैंडर्ड। तो टेंथ लेवल के लिए आपका दो भर्ती है, एक तो है ट्रेड्समैन मेट का और इसके अलावा एक जो आपका वैकेंसी है फायरमैन पोस्ट का। तो मैक्सिमम स्टूडेंट इन्हीं दो पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करेंगे।
तो आपका जो सिलेबस रहेगा जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से 25 प्रश्न, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से 25 प्रश्न, जनरल इंग्लिश से 50 प्रश्न और जनरल अवेयरनेस से 50 प्रश्न आपका रहेगा और प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का आपका रहने वाला है। और इसमें जो है आपको 120 मिनट जो है आपको समय दिया जाएगा, यानी कि दो घंटा जो है आपको इसमें समय मिलने वाला है। इसके अलावा जो ट्वेल्थ लेवल का भर्ती है, यानी कि टेन प्लस टू लेवल का, जो कि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का है, तो उसके लिए सिलेबस में आप सभी देखेंगे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से 25 प्रश्न, जनरल अवेयरनेस से 25 प्रश्न और general English language and comprehension से जो है आपका 100 प्रश्न रहेगा और प्रत्येक प्रश्न जो है एक एक नंबर का है, तो डेढ़ सौ मार्क्स का एग्जाम हो जाएगा। लेकिन जो टेंथ लेवल का भर्ती है ट्रेड्समैन मेट और फायरमैन के लिए, उनका सिलेबस ये रहने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे the paper will जो है, ये जो आपका पेपर जो आपका कंडक्ट कराया जाएगा ये ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होगा और इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेज में जो है आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी लैंग्वेज में देना चाहते हैं दे सकते हैं। इसके बाद ओ एम आर सीट पर आपका एग्जाम होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम जो है ओ एम आर सीट पर। और इसमें जो टोटल समय है, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि दो घंटा आपको इसमें समय मिलने वाला है और 20 minute extra for each hour for visual handicapped candidate. तो जो हैंडीकैप्ड कैंडिडेट है उनके लिए 20 मिनट एक्स्ट्रा दिया गया है, लेकिन आप सभी के लिए दो घंटा ही इसमें समय मिलेगा, यानी कि डेढ़ सौ प्रश्न रहेगा और दो घंटा समय। इसके बाद यहाँ पे सिलेबस देख लीजिए, जनरल इंटेलिजेंस से जो है कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे आप सभी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सभी देख लीजिएगा कि कौन कौन से चैप्टर से यहाँ पे प्रश्न आने वाला है। तो इंग्लिश लैंग्वेज से भी रहेगा, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से भी रहेगा और जनरल अवेयरनेस से भी प्रश्न पूछे जाएंगे। अगर आप सभी चाहते हैं तो चैप्टर वाइज भी आप सभी को बता देंगे नेक्स्ट वीडियो में। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं आप सभी को एक और जानकारी बता दी, इसका मॉडल पेपर मेरे पास आ गया है, तो मॉडल पेपर भी आप सभी देख लीजिए अगर आप सभी AOC के अंतर्गत जो है जाना चाहते हैं तो। जो टेंथ लेवल का आपका भर्ती है फायरमैन और ट्रेड्समैन मेट का, इसमें डेढ़ सौ प्रश्न रहेंगे और दो घंटा यानी कि 120 मिनट आपको समय मिलेगा। और यहाँ पर देख लीजिए जो आपका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से जो है किस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं, रिलेशनशिप से जो है यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है। इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देखेंगे रीजनिंग का जो प्रश्न है वो आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, ये सभी आप पढ़े होंगे। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से आप सभी देखेंगे यहाँ पे जो न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड का मतलब ये है कि इसमें मैथ का आपका प्रश्न रहेगा, तो मैथ रिलेटेड यहाँ पे अर्थमेटिक एडवांस दोनों से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। जनरल इंग्लिश से भी आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे प्रश्न आपको मिल जाएंगे। इसके बाद जनरल अवेयरनेस से जो है, जनरल अवेयरनेस के अंतर्गत जो है आपका सभी कुछ आ जाएगा, हिस्ट्री हो गया, इसके अलावा सोशल साइंस हो गया, साइंस हो गया, तो ये सभी जनरल अवेयरनेस के भी काफ़ी सारे प्रश्न इसमें आपको रहेंगे। तो दोस्तों इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप सभी जाकर चेक कर लीजिएगा और इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। अगर आप भी AOC यानी कि आर्मी Ordance Corps में जाना चाहते हैं, यानी कि जो आपका ये भर्ती रिलीज किया गया है इसका फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी तैयारी जो है आप सभी शुरू कर दीजिए और इसका फॉर्म जो है सितंबर फर्स्ट वीक से जो है शुरू हो सकता है। हालांकि अभी जो है ऑनलाइन अप्लाई का डेट रिलीज नहीं किया गया है, जैसे ही डेट आता है आप सभी को बताएंगे और इसके ऑफिशियली साइट पर जो है जाकर आप सभी इसका फॉर्म फिल कर पाएंगे। तो इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।